बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको katori blouse cutting करने में बहुत ही परेशानी होती है। जैसे कि katori blouse cutting करते हैं तो उनकी जो चेस्ट में होता है वो परफेक्ट फिटिंग नहीं आता है। दूसरा, उनकी आर्म होल में झोल आ जाता है। तीसरा, उनकी गला परफेक्ट नहीं होता है। तो आज तीनों चीज़ मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं और प्रैक्टिकली आपको बताने वाला हूं और टेक्निकली आपको समझाने भी वाला हूं कि कैसे आपको कटिंग करना है। उससे पहले मैं एक चीज़ और बता दे रहा हूं कि आपने अभी तक ये वाली वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को भी आपको इस वीडियो के बाद जाकर देख लेना है, क्योंकि इसमें मैंने बहुत ही बारीकी से समझाया है कि आर्म होल में झोल कैसे आता है, उसको कैसे ठीक करना है। इस वीडियो में भी आप ये चीज़ बारीकी से समझने वाले हैं। सबसे पहले हम एक बार मेजरमेंट पे ध्यान देते हैं और मेजरमेंट आपको बारीकी से समझ लेना है, ठीक है। तो इसमें जो है लंबाई हम ले रहे हैं साढ़े तेरह इंच और एक इंच प्लस करके कटिंग करेंगे तो साढ़े चौदह इंच पे कटिंग करेंगे, ठीक है, चौदह पॉइंट पचास। और शोल्डर जो है तेरह इंच हमारा मेजरमेंट में आया था और उसमें हम दो इंच माइनस कर देंगे। अगर आपको मार्जिन अलग से लेना है शोल्डर में तो तीन इंच माइनस कीजिए, अगर आप अलग से मार्जिन नहीं ले रहे हैं तो दो इंच माइनस कर देंगे तो हमारा शोल्डर जो होगा ग्यारह इंच हो जाएगा, ठीक है। अपर चेस्ट जो है थर्टी थ्री इंच है और फुल ब्रेस्ट 34 इंच है। आपका मेजरमेंट इसमें डिफरेंस हो सकता है तो उसके अकॉर्डिंग हम बताऊंगा इसमें कि कैसे आपको कटिंग करना है। कमर हमारा 28 इंच है और फ्रंट नेक डीप जो है वो है साढ़े पाँच इंच और बैक नेक डीप साढ़े नौ इंच है और नेक की चौड़ाई अढ़ाई इंच हम कटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये इसके हिसाब से आपको चलना है, आपका मेजरमेंट आपके हिसाब से लेना है। अगर आप ब्लाउज से मेजरमेंट ले रहे हैं तो ब्लाउज के हिसाब से आपको मेजरमेंट लेना है और कटिंग करना है, ठीक है। तो उसमें रेडी मेजरमेंट के बाद आपको मार्जिन बढ़ाते हुए चलना है। जो भी ब्लाउज का मेजरमेंट होगा उसमें आपको रेडी ब्लाउज रहेगा तो उसमें आपको हर जगह पर मार्जिन बढ़ाते हुए आगे कटिंग करना है। ये हमारा अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा है, ये देखिए अस्सी सेंटीमीटर है, ठीक है, आप देखेंगे तो। और इसी में मैं कटिंग करने वाला हूँ। और अगर आपका बैग में ओपन है तो आपको बैक का पार्ट जो है, ये वाला पार्ट खुला हुआ पार्ट वो बैग में करना है। अगर फ्रंट में ओपन है तो खुला हुआ पार्ट जो है उसको आपको फ्रंट में करना है, ठीक है। हम इसको फ़िलहाल बैक पहले कटिंग करेंगे तो इसको इस साइड कर लेते हैं। सबसे पहले हम एक यहाँ पे सीधा निशान दे देते हैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसके लिए, देखिए ये वाला, ठीक है। अब यहाँ से हम ले लेंगे साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह इंच हमारा रेडी है तो साढ़े चौदह इंच पे हम निशान लगाएंगे और दो निशान लगाएंगे इसी तरीके से ताकि ये हमारा सीधा रहे। देखिए इस तरीके से। पहले बैक के पार्ट ही कटिंग करना है, ये चीज़ आपको याद रखना है। और बैक के बाद ही इसी के सहारे हम फ्रंट कटिंग करेंगे और गला भी बैक के सहारे ही कटिंग करेंगे, ठीक है। तो शोल्डर हमारा ग्यारह इंच है तो उसका आधा होता है साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर से हम आधा इंच लो कर लेंगे। ये देखिए, ध्यान दीजिएगा ये चीज़, ठीक है। नेक की चौड़ाई 2.5 इंच, ठीक है। और नेक डीप जो है साढ़े नौ इंच रेडी है, तो साढ़े नौ इंच ही रखना है आपको। और यहाँ पे हमने लिया है 2.5, तो यहाँ पे भी हम 2.5 या पौने तीन ले लेंगे। ये देखिए हो गया। अब आपको बैग में जो शेप देना है वो शेप आप दे सकते हैं। हम लोग नॉर्मल ही शेप देकर बताते हैं। और यहाँ पे ऐसा ये भी हो गया। अब आर्म होल जो है, आर्म होल के निशान कैसे लगाएंगे आप, मैं और भी दो तीन वीडियो में अलग-अलग तरीके बता चुका हूँ, लेकिन इसमें जो बताऊंगा वो एकदम सटीक तरीका होगा और इस तरीके से आप आंख मूंद कर कटिंग कर सकते हैं। समझ लीजिए हमारा आर्म होल जो है, इसमें मैंने लिखा नहीं है, आर्म होल हमारा चौदह इंच है। मैंने आर्म होल लिखना भूल गया था। आर्म होल जो है हमारा चौदह इंच है, तो चौदह इंच से पहले हम अपर चेस्ट के निशान लगाएंगे। अपर चेस्ट हमारा तैंतीस इंच है, तो सवा आठ इंच होगा, तो सवा आठ इंच हम यहाँ रेंडम लेंगे, यानी यहाँ से पाँच छः इंच नीचे या सात इंच नीचे सवा आठ इंच पे हम एक निशान लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने निशान लगाया। अब हमें समझ में आ गया कि हमारा यहाँ तक चेस्ट जो है फिक्स आएगा। हाँ, तो इसको हम यहाँ से ऐसा टेप रखेंगे, तो यहाँ अब यहाँ से ऐसा लेंगे हम और ऐसा करके देखेंगे कहाँ आ रहा है, क्योंकि ये बैक है तो बैक में नॉर्मल शेप आएगा। तो अब यहाँ पे जो है ना छः इंच ही आ रहा है, तो हम यहाँ पे सात यहाँ रख लेंगे, चौदह के आधा सात। देखिएगा ऐसा ऐसा आपको सात इंच रखना है टेप को, और ये कहाँ जा रहा है ऐसा करके ये आ रहा है यहाँ पे, तो हम ये निशान यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए ये वाला, ठीक है। हमारा चेस्ट का भी, अपर चेस्ट का भी निशान यही होगा और आर्म होल का भी निशान यही होगा। समझ में आ गया बैक की आर्म होल कैसे निकालना है, इस तरीके से हम निकाल लेंगे। अब हमें ये यहाँ तक आ गया, हाँ, और यहाँ से सीधा कर लेंगे हम, ठीक है। ये आर्म होल निकल गया। इधर पे जो है मार्जिन लेंगे वो अलग पॉइंट है। उसके बाद यहाँ पे बैक में डॉट देना है, तो डॉट के लिए यहाँ से आप साढ़े तीन, चार और पौने चार, एक कोई भी मेजरमेंट आप रख सकते हैं। बैक का डॉट का कोई उतना बड़ा फिक्स नहीं है, लेकिन याद रखिएगा कि जितना आता है इसके सेंटर में आपको रखना है। जैसे हमारा जो है कमर अट्ठाईस इंच है, तो अट्ठाईस इंच के चौथा भाग जो होता है सात इंच, सात चौक अट्ठाईस होगा तो सात इंच होगा, और एक इंच और बढ़ा लेंगे हम उसका डॉट का, तो आठ इंच हो गया। अब आठ इंच के आधा होता है कितना, चार इंच, देखिए चार इंच। अब आधा इंच इधर और आधा इंच इधर, एक इंच का हमारा डॉट हो गया।
ठीक है। तो ये बीच सेंटर में आ गया और यहाँ से ऊपर आपको चार इंच तक लेना है, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ हमारा कितना आया है, चार इंच आया है, तो यहाँ हम ले लेंगे चार पॉइंट चार इंच पॉइंट एक, यानी चार पॉइंट एक सूत। उसके बाद इसको हम ऐसा निशान लगाएंगे, ठीक है। ये हमारा डॉट हो गया। और एक इंच यहाँ पे जो मैंने वो किया है, डॉट दिया है, उसके लिए एक इंच यहाँ पे हम ऊपर करेंगे और यहाँ से यहाँ ये ऊपर चला जाएगा, ऐसा देखिए ये ऊपर चला जाएगा। ओके, अब ए और ए हम सीधा कर देंगे। उसके बाद जो भी मार्जिन चाहिए, यहाँ पे हम डेढ़ इंच मार्जिन रख रहे हैं, तो डेढ़ इंच यहाँ पे भी मार्जिन दे देंगे और ये हमारा मार्जिन हो गया सिलाई के लिए। बैक आपको समझ में आ गया कि बैक कैसे कटिंग करना है। अब यहाँ पे हम गोलाई देंगे। अब यहाँ पे भी जो है आर्म होल हम इसमें एडजस्ट कर सकते हैं, देखिए ऐसा। और बैक का गला डीप है तो आपको यहाँ पे पाव इंच और कम रखना है, कम, यानी इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से इसको ऐसा कर लेते हैं, यहाँ आ जाएगा। देखिए पाव इंच कम कर लेना है, क्योंकि ये जब भी आप इसको ज्वाइन करेंगे तो ये डॉट लगने के बाद ऑटोमेटिक ये खुलकर बाहर चला जाएगा, ठीक है। तो आधा इंच ऑटोमेटिक कवर कर लेगा, तो वो चीज़ आपको समझ लेना है। अब हम यहाँ पे पक्का निशान लगा दिए हैं, तो उसके हिसाब से इसको हम चेक करेंगे कि हमारा आर्म होल जो है परफेक्ट आ रहा है कि नहीं। इसमें आ रहा है साढ़े छः इंच और हमारा सिलाई होगा यहाँ से, यहाँ से जाएगा सिलाई, प्लस यहाँ डॉट लगेगा तो थोड़ा सा नीचे भी जाएगा। तो अब हम यहाँ से मापेंगे कि हमारा आर्म होल कहाँ तक जा रहा है, तो यहाँ तक सात इंच आ गया, तो सात सात चौदह इंच हो गया। फ्रंट में थोड़ा सा और बढ़ जाता है आर्म होल, उसके लिए कोई चिंता करने की बात नहीं है, ठीक है। इसको हम पहले कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट आपको निकाल देना है। अब इसको हम पहला ए कट नहीं लगाएंगे, इसको क्या करते हैं, बीच में सेंटर में कट लगाते हैं, खाली कट लगाएंगे, गला की कटिंग हम बाद में करने वाले हैं। यहाँ जो ये जो दिख रहा है इससे थोड़ा सा पहले तक, ठीक है।
ये हो गया। देखिए यहाँ तक मैंने कट किया है। अब यहाँ पे हम डॉट लगाएंगे पहले, और डॉट लगाने के लिए एक यहाँ पे होल गिरा लेंगे ताकि हमें पता चले कि यहीं पे हमारा सेंटर पॉइंट है। ये सब बेसिक चीज़ है, लेकिन मेन मुद्दा जो है आपका फ्रंट में आएगा। आप भी ये गला में हमने गला कटिंग क्यों नहीं किया वो समझेंगे आप, और यहाँ पे क्या करना है। तो इसको अब हम पहले डॉट मार लेंगे, पहले ही डॉट मारना है आपको, ठीक है, बाद में नहीं। हम डॉट मार के फिर आपको आगे दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने डॉट लगा दिया है, और डॉट लगाने का मकसद क्या है और क्या तरीका है वो मैं समझा रहा हूँ। डॉट लगाने के बाद जैसे डॉट लगा तो यहाँ पे ये वाला भाग जो है सीधा हो गया और यहाँ पे गैप हो गया। कौन सा गैप हुआ? यहाँ पे जो एक एक इंच हमने दिया है वो दो इंच यहाँ पे टोटल गैप हो गया, ठीक है। अब शोल्डर हमारा कितना था? तेरह इंच था रेडी, और ऐसे ग्यारह इंच था। तो यहाँ पे देखिए कितना आ गया शोल्डर, तेरह इंच आ गया। जो हमने यहाँ लिया वो चीज़ यहाँ कवर हो गया तेरह इंच, और थोड़ा सा सिलाई लगेगा, ये साढ़े तेरह होगा, तो रेडी होते होते तेरह इंच ही आएगा। और ये वाला भाग थोड़ा सा आपको छांट कर सीधा करना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया, समझ में आ गया। अब आप समझेंगे कि गला कहाँ जाता है। देखिए यहाँ पे जो हमने लिया था आधा इंच, यहाँ पे भी हम निशान लगाते हैं आधा इंच, ये रहा। अब गला कितना हो गया, साढ़े सात इंच हो गया टोटल गला हमारा, वो ना साढ़े सात इंच। ये वाला भाग स्ट्रेट हो गया। और चेस्ट जो मैंने मापा था, चेस्ट माप कर दिखा देता हूँ आपको, यही निशान है चेस्ट का, है ना। तो यहाँ से यहाँ मैंने पाव इंच कम किया था। अब देखिए यहाँ कितना आ गया, सत्रह इंच आ गया ना टोटल, सत्रह का डबल चौंतीस, यानी एक इंच और एक्स्ट्रा ही हो गया है। तो आपको सिलाई में क्या करना है, अगर यहाँ पे लूज लगता है तो और ऐसे घुमा देना है, ठीक है, नहीं तो नहीं घुमाएंगे तो भी चलेगा। अब हम इसी के सहारे फ्रंट की पार्ट कटिंग करेंगे। ये डॉट पहले लगा हुआ रहने देंगे। चलिए इसको हम मोड़ देते हैं, ऐसा अंदर की साइड मोड़ते हैं। यही चीज़ एग्जैक्ट मैंने उस वाले वीडियो में समझाया है। अब इसको हम अपने साइड घुमाते हैं, एक कटा हुआ भाग, ठीक है। अगर आपका बड़ा साइज है तो इस साइड कपड़ा नहीं बचेगा, आपको लंबाई में लेना पड़ेगा। हमारा इसका पन्ना जो है इस कपड़े का वो ज़्यादा है और ब्लाउज भी है छोटा साइज का है। तो अब हम दूसरा काम करेंगे, यहाँ पे पहले आधा इंच से पौना इंच का मार्जिन दे देंगे हम। देखिए यहाँ पे ये मार्जिन पहले दे देना है आपको। ये मार्जिन हमारा आई पट्टी और हुक पट्टी के लिए है। व्यवस्थित समझिएगा, मैं आराम से समझा रहा हूँ बारीकी से। अगर इसमें नहीं समझे तो और किसी भी वीडियो में आप नहीं समझोगे दूसरे का। अब करना क्या है कि सबसे पहले इसको हम फ्रंट में एक इंच लंबाई बढ़ा देंगे, ठीक है। एक इंच लंबाई क्यों बढ़ाना है आपको, बेल्ट के लिए। ध्यान से समझिएगा, एक इंच थोड़ा सा ज़्यादा रखते हैं हम, सवा इंच कर लेते हैं ताकि कम ज़्यादा हो बेल्ट में तो एडजस्ट हो जाए। तो इतना हम बढ़ा देंगे, ओके। उसके बाद ध्यान से समझिएगा, मैं ऐसा घुमाकर आपको समझाता हूँ। ये देखिए, ये जो सीधा है ना, ये वाला भाग जहाँ से कटा हुआ नहीं है, ये देखिए, वो आपको यहाँ तक सीधा रखना है। देखिए ऐसा यहाँ से यहाँ सीधा करना है। ये हमारा स्ट्रेट हो गया और ये यहाँ तक सीधा आएगा। उसके बाद ये जहाँ भी जा रहा है भाग कर वहाँ आपको इसको जाने देना है, ठीक है। ये जहाँ जाए वहाँ जाने देना है। और उसके बाद हम इसमें निशान लगा लेंगे। देखिए ऐसा सेम निशान उगाना है आपको। और यहाँ पे हमारा पाव इंच ज़्यादा हुआ था तो हम इसको थोड़ा सा अंदर ही लगाएंगे निशान। देखिए मैंने सेम सेम निशान लगा दिया। अब बैक को रखते हैं हम साइड में, ओके। और इसको इसको हम मिला देते हैं। और डेढ़ इंच हमारा यहाँ पे मार्जिन है तो हम डेढ़ इंच मार्जिन यहाँ पे पहले निशान लगा देते हैं, नहीं तो ब्लाउज बनाने में मिस्टेक हो जाएगा। देखिए ऐसा, अब इसको हम ऐसा निशान लगा दिए, ठीक है। ये हमारा मार्जिन हो गया। अब यहाँ पे जो है, यहाँ से लेकर और यहाँ के बीच में आपको इसमें फ्रंट की आर्म होल जो होता है उसको डीप करना पड़ता है आधा इंच। कितना करना पड़ता है? आधा इंच, याद रखिएगा। तो इसको हम ऐसा लेंगे और यहाँ ला के फिर ऐसा मिला देना है। इससे क्या होता है कि यहाँ पे जो झोल आता है आपका, ऐसा कपड़ा समेटता है, वो कपड़ा आपका समेट कर नहीं आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ये काम करना है। अब ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है ना, ऐसा रखने के बाद जो भी यहाँ पे ये वाला देखिए, ये वाला जो आपका गले का निशान है जहाँ पे आता है वहीं पे लगाना है। ये देखिए यहाँ पे आएगा, ठीक है, हो गया। अब हम क्या करेंगे, साढ़े पाँच इंच फ्रंट नेक ड्रॉप है यानी डीप करेंगे, तो साढ़े पाँच इंच पे हम निशान यहाँ लगा देंगे। और ये हमारा होता है साढ़े तीन इंच, लगभग साढ़े तीन इंच ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा। तो साढ़े तीन इंच यहाँ पे भी हम कर देंगे, ओके। अब इसको हम बॉक्स बना लेंगे। अब बहुत सारे लोगों की मन में डाउट होगा कि शोल्डर बड़ा हो जाएगा, गला बड़ा हो जाएगा, तो ये चीज़ नहीं होगा। ये गला जितना गला बढ़ा है उतना शोल्डर ही बढ़ा है, डॉट के हिसाब से सब सेटिंग होता है। एक बार मैं बोलूँगा कि ट्राई कीजिए। अब इसको हम नॉर्मल राउंड शेप देते हैं, हम्म, जो भी आपको शेप देना है वो दे सकते हैं, लेकिन हम जो है नॉर्मल शेप देंगे। अब देखिएगा इसकी गले की गोलाई है ना, वो भी नहीं बिगड़ेगा। हो गया ये, इतना आपका क्लियर हो गया। अब ब्लाउज की लंबाई जो है हमारा साढ़े तेरह इंच रेडी है, ठीक है, साढ़े तेरह इंच रेडी है, तो छोटा साइज भी है, तो बत्तीस चौंतीस जो रहेगा या छत्तीस का रहेगा, उसको आपको यहाँ से यहाँ साढ़े बारह इंच के लंबाई लेना है। आप बारह इंच भी रख सकते हैं, बाकी दूसरे साइज में तेरह इंच और सवा तेरह भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इसको बारह इंच पे निशान देंगे, साढ़े बारह इंच पे, देखिए ये निशान देंगे, व्यवस्थित समझिएगा। और ये इसको हम सीधा कर देंगे, समझे। अब ये हमारा जो हुआ बेल्ट हो गया, ये जो है ये बेल्ट है हमारा। तो बेल्ट हमारा साढ़े, ये जो है साढ़े ग्यारह इंच रेडी होगा। आधा इंच इधर की मार्जिन चली जाएगी और आधा इंच इधर की मार्जिन चली जाएगी। अब नापेंगे इसको तो साढ़े ग्यारह हुआ, तो दो इंच और चाहिए बेल्ट के लिए, तो साढ़े तेरह तभी पूरा होगा। तो ये हमारा होता है तीन इंच, तीन इंच में बेल्ट हमारा दो इंच तैयार होगा, तो साढ़े तेरह इंच हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, पौना इंच ऊपर करना है, पौना इंच यहाँ देखिए, कम से कम पौना इंच ऊपर कीजिएगा तो जाकर परफेक्ट होगा। अब इसकी जो है यहाँ के पट्टी निकालने के लिए बहुत सारे तरीके हैं डिफाइन करने का, तो इसमें आप कैसे करेंगे, जैसे में हम यहाँ से ये मार्जिन छोड़ने के बाद, याद रखिएगा ऐसा मापना है आपको। इसमें आप तीन भाग डिवाइड कर सकते हैं, साढ़े सात है, ठीक है, दो तिहाई छः, अढ़ाई अढ़ाई इंच हो जाएगा। अढ़ाई अढ़ाई इंच पे हमारा ये निशान आएगा, अढ़ाई इंच और फिर पाँच इंच और ये साढ़े सात इंच, समझ में आया। तीन भाग में जो भी आएगा इतना मेजरमेंट, उसमें तीन भाग में आप डिवाइड कीजिएगा तो आपका परफेक्ट बन जाएगा। तो अढ़ाई इंच, पाँच इंच और ये साढ़े सात इंच। बाकी हमारा इधर का मार्जिन होगा तो इसको भी आपको ज्वाइंट इसमें नहीं करना है, मार्जिन है, ओके। तो अब समझ में आ गया। अब ऊपर से हम इसको क्या करेंगे, लेंगे साढ़े चार से लेके पाँच इंच के बीच में, हम इसमें रखते हैं पाँच इंच, ठीक है। ये आपका साइज के अकॉर्डिंग और गला के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा होगा, तो हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और ये वाली जो है निशान, इसको सीधा हम ऐसा ले लेंगे। उससे पहले एक चीज़ और हम कर लेते हैं कि ब्रेस्ट पॉइंट है उसका भी निशान हम देख लेते हैं। ब्रेस्ट पॉइंट हम लेंगे दस इंच पे और इधर से पौने चार इंच पे, क्योंकि साइज छोटा ही हमारा ब्रेस्ट पॉइंट होता है, ओके। अब इसमें आपका मैंने फुल ब्रेस्ट का निशान नहीं लगाया है, तो मैं आगे समझाऊंगा कटोरी कटिंग होगा तब कि फुल ब्रेस्ट कहाँ पे मापा जाएगा और कैसे मापा जाएगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया है फुल ब्रेस्ट के ऊपर, वो भी आप जाकर देख लीजिएगा। तो अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ थोड़ा लगभग दो से सवा दो इंच तक सीधा आएगा, ये ऐसा सीधा रहने देना है, ओके। और यहाँ से यहाँ से जो है इसको नॉर्मल शेप देना है, ज़्यादा शेप दोगे तो ये बिगड़ जाएगा। देखिए ऐसा ये शेप आएगा हमारा, ज़्यादा इसमें शेप नहीं आएगा। अब कटोरी जो कटिंग होगा उसमें शेप आएगा। अब इसको जो है ऐसा लेंगे हम यहाँ से।
ऐसा देखिए, यहाँ पे ऐसा मिला देना है। समझ में आ रहा है कि कैसे कहाँ पे कटिंग करना है। इसी तरीके से आपका कटिंग होगा और इसी तरीके से आपको बनाना है। अब हम फटाफट से इसको कटिंग करते हैं और फिर कटोरी कैसे निकालना है वो मैं बताऊंगा। अब इसको हम यहाँ से कट करेंगे। मार्जिन इसमें हम नहीं दे रहे हैं, मार्जिन जो है इस वाले पल्ले में ले लेंगे हम। इस साइड का पट्टी हमारा रेडी हो गया, ठीक है। अब इसको हम रखेंगे साइड में। ये हमारा हो गया। और बेल्ट की जो साइज़ है वो बड़ी है, तो जैसे हम कटोरी ज्वाइंट कर लेंगे और पल्ले में अटैच करेंगे, उसके बाद जो भी बचेगा इधर पे उसको हम कट करके हटा देंगे। अब समझिएगा कटोरी के लिए क्या करना है आपको। कटोरी कटिंग करने में आपको कभी भी कटोरी अगर औरेब कटिंग करेंगे ना तो ज़्यादा परफेक्ट चेस्ट में बैठेगा, ठीक है। अगर कटोरी औरेब नहीं काटते हैं तो भी बैठेगा, लेकिन औरेब वाला जो कटोरी होता है ना वो बहुत ही परफेक्ट फिटिंग बैठता है। वो मैं अभी लास्ट में स्टिचिंग करके कटोरी फिट करके बताऊँगा आपको। तो इसको काटने के लिए हम ऐसा बैठा लेते हैं इधर पे, देखिए देखिए इस तरीके से मैंने औरेब में बैठा दिया। अब समझिएगा मेन पॉइंट जो फुल ब्रेस्ट का मेजरमेंट होता है वो, और यहाँ पे कैसे काटना है, तो उसको समझने के लिए आपको इसको भी समझना है। इसमें मैंने मार्जिन नहीं लिया है, तो इसका आधा इंच मार्जिन और इस वाले पल्ले का इधर का आधा इंच मार्जिन, तो टोटल मार्जिन होगा हमारा एक इंच। तो इधर पे हम क्या करेंगे, एक इंच के हिसाब से, एक इंच के हिसाब से हम पहले निशान लगाएंगे, ठीक है। ऐसा एक इंच के हमारा ये निशान हो गया। उसके बाद अब हमें डॉट जो देना है वो दो इंच देना है। छोटा साइज है तो दो इंच डॉट, अगर बड़ा साइज है तो अढ़ाई इंच डॉट, अगर उससे भी बड़ा साइज है तो तीन इंच डॉट, तभी आपका जो है चेस्ट का मेजरमेंट आएगा। वो कटिंग करने के बाद कटोरी मैं समझाऊंगा आपको। तो हम इसमें दो इंच डॉट दे रहे हैं, तो इधर पे एक इंच डॉट आ जाएगा। ऑलरेडी इधर पे मार्जिन है तो मार्जिन लेने की ज़रूरत है नहीं, तो एक इंच डॉट इधर पे आएगा और फिर से एक इंच डॉट इधर पे आएगा, समझ गया। और लंबाई जो है आपको डेढ़ इंच बढ़ा लेना है। यहाँ पे लंबाई इसलिए डेढ़ इंच बढ़ाना है कि जब भी डॉट लगेगा तो ये ऊपर की ओर खींच लेता है, समझे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से यहाँ निशान कराएंगे ऐसा, समझे। और ये वाले को यहाँ से हम मिला देंगे, देखिए ऐसा, अगर आप ऐसे नहीं बनाते हो तो वो परफेक्ट कटोरी नहीं आएगा। अगर एक ही साथ कटोरी कटिंग करोगे तो, तो ये तरीका आपको अपनाना चाहिए कटोरी को कटिंग करने के लिए। देखिए ऐसा, समझ गए। अब आपको क्या करना है, ये दोनों को मेजरमेंट करना है। जितना भी आ रहा है, 9 इंच आ रहा है तो 9 इंच के आधा होगा साढ़े चार इंच, तो साढ़े चार इंच हमारा सेंटर निकलेगा। अब 1 इंच डॉट इधर आएगा और 1 इंच डॉट इधर आएगा। ये डॉट को आप थोड़ा ज़्यादा भी दबा सकते हैं क्योंकि एक और एक पल्ला है तो ये बढ़ता है, तो हम 1 इंच से थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा देते हैं, यानी 1.5 इंच कर देते हैं, सवा सवा इंच दोनों साइड अढ़ाई इंच हो जाएगा टोटल डॉट। तभी ये फैलता है, जो फैलेगा नहीं और अपने जगह पे आकर बैठ जाएगा। अब दूसरा काम करना है, इसको हम ऐसा मिला देंगे, ये हमारा नेक वाला, ठीक है। अब ये वाली पल्ला जो है इसको हमें रख कर यहाँ से देखना है कि कहाँ पे हमारा परफेक्ट आ रहा है। ऐसे देखिए मार्जिन के साथ में, हाँ, तो ये आ रहा है हमारा यहाँ पे, समझ गए, यहाँ पे आ रहा है। अब इसको हम यहाँ से यहाँ मिलाएंगे, देखिए ऐसा, और ये वाले भाग को यहाँ से यहाँ मिलाएंगे ऐसा, समझे। ये हमारा कटोरी हुआ। अब ये पल्ले का हमारा कोई यूज नहीं है, इसको हम रखते हैं साइड में और इसको कटिंग करते हैं। अब यहाँ से हम ऊपर ले लेंगे साढ़े तीन इंच से पौने चार इंच तक, समझे। यहाँ से कम से कम साढ़े तीन इंच लीजिए और अब 1 इंच इधर या सवा इंच, और इधर पे भी हम सवा इंच कर लेते हैं क्योंकि ये जो पल्ला है वो ज़्यादा है। और एब, तो और एब में ऐसे ही होता है ऐसा। अब देखिए, अब आपको अपर चेस्ट की मेजरमेंट करना है। ऐसा रख दिया हमने। अब यहाँ पे आधा इंच मार्जिन गया और यहाँ पे आधा इंच मार्जिन गया और यहाँ पे आधा इंच मार्जिन गया, ठीक है। तो अपने को चाहिए कितना, 34 इंच टोटल चाहिए, 34 इंच, आठ चौका बत्तीस यानी साढ़े आठ इंच। तो अब यहाँ से यहाँ हम पहले मापेंगे कितना है, अढ़ाई इंच, और यहाँ पे मापेंगे हम कितना है, साढ़े छः इंच। टोटल होगा कितना हमारा, 9 इंच। 9 चौक 36 इंच होता है, ठीक है।
एक इंच या दो इंच एक्स्ट्रा हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, ये डॉट जैसे लगेगा ये अपने कटोरी के ऊपर जाएगा तो फिक्स हो जाएगा, नहीं तो उसमें आपको डॉट को और भी थोड़ा सा कम कर देना है, तभी जाकर आपका चेस्ट में जो है ना परफेक्ट फिटिंग आता है। प्लस एक इंच का लूजिंग भी इसमें इंक्लूड हो जाता है, तो आप साइड से दबा सकते हैं। देखिए इसके अंदर मैंने कप्स रख दिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, और ये जितना बढ़ रहा था वो मैं छोड़ दिया है, अभी काट के बता रहा हूँ आपको मैं। देखिए ऐसा कट कर देंगे, हाँ देखिए इस तरीके से। अब और एक कटोरी है वो, और किस तरीके से इसका शेप आया है वो देखिएगा ध्यान से। ये वाला शेप देखिए कितने अच्छे ढंग से आया है और कितने सही तरीके से बैठा हुआ है। इससे अच्छा फिटिंग आपको जल्दी मिलेगा नहीं। अब एक बार आपको इसको मेजरमेंट करके देख लेना है कि ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ये भी हमारा आराम से आ रहा है। अब आपको मापना है इसको आधा, कि हमारा 36 इंच जो है 34 इंच आ रहा है कि नहीं आ रहा है ऐसा में, तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा है, ऐसा मापेंगे तो, तो आप इसको यहाँ से साइड से कवर कर सकते हैं और थोड़ा सा इधर से कवर कर सकते हैं, बाकी परफेक्ट है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इसकी बैक कटिंग कर लेते हैं। बैक जो है, बैक की गला वो कटिंग करके और फिर रख कर दिखाता हूँ। बैक के साथ फ्रंट हो गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको कटोरी ब्लाउज की कटिंग करना है और बेहतरीन कटिंग होगा और बेहतरीन बैठेगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो आपको काफ़ी अच्छे से नॉलेज मिल गया होगा कटोरी ब्लाउज कटिंग करने में, अब कभी भी डाउट आपका नहीं आएगा। ओके, तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।